नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सोमवारी और Nagpanchami आज, भक्तों की उमड़ी भीड़। Manish Kashyap के घर का कुर्क सामान रिलीज। Bihar शिक्षक सेंटर लिस्ट जारी, ऐसे करे चेक। Bihar के सभी स्कूलों के निर्माण कार्य पर लगी रोक। रिंकू सिंह को लेकर उनके साथी खिलाड़ी ने किया बड़ा खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सोमवारी और Nagpanchami आज, भक्तों की उमड़ी भीड़। आज यानी कि 21 अगस्त को सोमवार और Nagpanchami दोनों साथ में है। ऐसे में आज सुबह से ही मंदिरों में भारी भीड़ देखने को मिल रही है। बता दें कि हिंदू कैलेंडर के अनुसार सावन माह में शुक्ल पक्ष की पंचमी को Nagpanchami का पर्व मनाया जाता है। ऐसे में आज के दिन भगवान शिव के प्रिय नाग को दूध और लावा चढ़ाने की परंपरा है। वहीं आज सावन का सातवां सोमवार है। ऐसे में हर जगह आज सुबह सुबह शिव मंदिर जाकर भगवान भोलेनाथ के साथ साथ नाग देवता की भी पूजा अर्चना की जा रही है। मंदिर में बज रहे शंखनाद और ओम नमः शिवाय के जय घोष से पूरा मंदिर परिसर भक्ति में डूबा रहा। बता दें कि ऐसे तो पूरा सावन महीना ही भगवान भोले के लिए खास माना जाता है, लेकिन सावन का प्रत्येक सोमवार की महत्ता अधिक है। मान्यताओं के अनुसार Nagpanchami के दिन नागों की पूजा, व्रत रखने और कथा पढ़ने से व्यक्ति को काल सर्प दोष से मुक्ति मिलती है, भय दूर होता है, परिवार की रक्षा होती है और सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। Manish Kashyap के घर का कुर्क सामान रिलीज। बीते दिन रविवार को बेतिया सिविल कोर्ट के आदेश पर पुलिस के द्वारा Manish Kashyap के घर का कुर्क सामानों को रिलीज कर दिया गया है। बता दें कि इसको लेकर Manish Kashyap की मां मधु देवी और भाई करण कश्यप कोर्ट का आदेश लेकर मझौलिया थाना पहुंचे थे, जिसके बाद थाने की पुलिस के द्वारा कुर्की में लाए गए सामानों की कागजी प्रक्रिया पूरी कर उनके परिजनों को सौंप दिया गया। सामानों को मुक्त कराने के बाद ट्रैक्टर पर लादकर अपने गांव महानावा डुमरी लाया गया। Manish Kashyap के भाई करण कश्यप ने बताया कि किसी व्यक्ति के घर की पुलिस कुर्की करती है तो वीडियो बनाती है, लेकिन मेरे घर के कुर्की के दौरान वीडियो नहीं बनाया गया। पुलिस से वीडियो दिखाने को लेकर कहा तो किसी तरह का फुटेज नहीं दिखाया गया। वहीं इंस्पेक्टर सह मझौलिया थाना अध्यक्ष अभय कुमार ने बताया कि Manish Kashyap के घर से जब्त सामान को न्यायालय के आदेश पर कागजी प्रक्रिया पूरी करने के बाद मुक्त कर दिया गया है। Bihar में बारहवीं तक के छात्रों को इस दिन तक मिल सकती है छात्रवृत्ति की राशि। अगर आप भी Bihar सरकार के सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक में पढ़ते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक के छात्र छात्राओं को सरकार की तरफ से दी जाने वाली छात्रवृत्ति की राशि, पोशाक, साइकिल आदि योजनाओं के अंतर्गत दी जाने वाली राशि का भुगतान दस अक्टूबर के बाद करना शुरू कर दिया जाएगा। मालूम हो कि कक्षा एक से बारहवीं तक में कुल दो करोड़ बच्चे नामांकित हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन सभी योजनाओं का लाभ Bihar सरकार के द्वारा उन्हीं विद्यार्थियों को उपलब्ध करवाया जाएगा जिनकी कक्षा में उपस्थिति पचहत्तर प्रतिशत होगी। इन राशि का भुगतान सरकार के द्वारा सभी छात्र छात्राओं के बैंक खाते में भेजा जाएगा। इन योजनाओं के लाभ के लिए तीस सितंबर तक की बच्चों की हाजिरी देखी जाएगी। इसी में तय होगा कि किस बच्चे की हाजिरी पचहत्तर प्रतिशत से अधिक है और किसकी कम।
Bihar में छिहत्तर प्रतिशत हिस्से में हो रही खेती, इतने प्रतिशत क्षेत्र हैं जंगल और बंजर। इन दिनों Bihar में बाढ़ और सुखाड़ दोनों की स्थिति बनी हुई है। ऐसे में लोगों को काफी परेशानी का भी सामना करना पड़ रहा है। बता दें कि अगर Bihar में बाढ़ और सुखाड़ की स्थिति न हो तो Bihar के कुल चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र के छिहत्तर फीसदी हिस्से में खेती होती है। मालूम हो कि वर्तमान में बहत्तर हजार तीन सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में खेती हो रही है। वहीं राज्य का पाँच हजार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर क्षेत्र जंगल है, जबकि राज्य के कुल क्षेत्रफल का लगभग छह प्रतिशत हिस्सा जंगल है। वहीं दो हजार सात सौ चौंतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र ऐसे हैं जो बंजर या अनुपयोगी हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में चार जिले ऐसे हैं जहां जंगली क्षेत्र का दायरा सबसे अधिक है, जिनमें पश्चिमी चंपारण, जमुई, लखीसराय और मुंगेर के नाम शामिल हैं। मालूम हो कि राज्य का कुल छब्बीस हजार तिहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्र ऐसा है जहां बाढ़ आती है। Bihar शिक्षक सेंटर लिस्ट जारी, ऐसे करे चेक। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से ली जाने वाली Bihar भर्ती परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आयोग की ओर से अपने आधिकारिक वेबसाइट पर अभ्यर्थियों के परीक्षा केंद्र का आवंटन कर दिया गया है। ऐसे में अभ्यर्थी अपना परीक्षा केंद्र का नाम देखने के लिए BPSC की आधिकारिक website W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर मौजूद डैशबोर्ड में अपने यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से लॉगिन कर देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परीक्षा 24, 25 और 26 अगस्त 2023 को आयोजित की जा रही है। मालूम हो कि अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में एडमिट कार्ड की एक अतिरिक्त कॉपी भी लेकर जानी होगी, जो कि वे परीक्षक को सौंपेंगे। BPSC के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थियों को परीक्षा शुरू होने के एक घंटे पहले प्रवेश दिया जाएगा। Bihar में Dengue की चपेट में आ रहे लोग, अस्पतालों में बढ़ी भीड़। Bihar में लगातार Dengue के मामलों में बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में अब लोगों को इससे काफी सावधानी बरतने की जरूरत है। बता दें कि बढ़ते Dengue के मामलों को देखते हुए Bihar की राजधानी पटना के अस्पताल में पंद्रह पंद्रह बेड सुरक्षित किए गए हैं। मालूम हो कि अब तक पटना में 16 मरीजों में Dengue की पुष्टि हो चुकी है। ऐसे में इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड में आ गया है। विभाग की ओर से यह निर्देश दे दिया गया है कि अस्पतालों में Dengue वार्ड बनाकर बेड रिजर्व कर रखा जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विशेषज्ञों के अनुसार इस बार जेठ के महीने में ही Dengue का लार्वा पटना जिले में मिला था। यही वजह है कि स्वास्थ्य विभाग के द्वारा सीजन से तीन माह पहले ही एंटी लार्वा अभियान शुरू किया गया है। ट्रेन की बोगी से शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें इनसे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ ज्यादा फर्क देखने को नहीं मिल रहा, बल्कि शराब तस्कर तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात करते पाए जाते हैं। बता दें कि ताजा मामला सिवान जंक्शन का है, जहां सिवान जंक्शन पर जीआरपी के द्वारा डाउन बाग एक्सप्रेस के जनरल बोगी में छिपाकर रखी लावारिस बैग से कुल छियालीस दशमलव दो पाँच शून्य लीटर शराब की खेप बरामद की गई है। बता दें कि इस बैग को लेकर आसपास के यात्रियों से पूछा गया तो किसी के द्वारा कुछ नहीं कहा गया।
Bihar के खिलाड़ी ने चीन में जीता रजत पदक। 17 से 20 अगस्त तक चीन के मकाऊ में आयोजित 11वें एशियन जूनियर वुशु चैंपियनशिप 2023 में Bihar के राहुल कुमार के द्वारा 48 किलोग्राम भार वर्ग में बेहतरीन खेल का प्रदर्शन करते हुए रजत पदक अपने नाम किया गया है, जिससे कि राज्य के साथ साथ देश का भी मान बढ़ा है। मालूम हो कि राहुल कुमार की इस उपलब्धि पर उन्हें बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। उन्हें Bihar सरकार के कला संस्कृति युवा मंत्री जितेंद्र कुमार राय, Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक सह मुख्य कार्यकारी अधिकारी रविंद्रन शंकरन व निदेशक सह सचिव पंकज राज के द्वारा बधाई दी गई। इसके साथ ही राहुल के चीन से Bihar लौटने पर Bihar राज्य खेल प्राधिकरण की तरफ से उनका स्वागत भी किया जाएगा। Bihar के सभी स्कूलों के निर्माण कार्य पर लगी रोक। इन दिनों Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए कई दिशा निर्देश जारी किए जा रहे हैं। अब एक बार फिर से उन्होंने एक नया फरमान जारी कर दिया है, जिसके तहत Bihar के सभी स्कूलों के निर्माण कार्य पर रोक लगा दी गई है। दरअसल के के पाठक स्कूलों के निर्माण कार्य में खामियां पाए जाने के बाद नाराज चल रहे हैं और इसलिए उन्होंने सभी सहायक इंजीनियर, जूनियर इंजीनियर को आदेश जारी करते हुए स्पष्ट कर दिया है कि अगले आदेश तक सभी स्कूल परिसर के निर्माण कार्य पर रोक लगा दिया जाए और साथ ही यह भी निर्देश दिया गया है कि बिना अनुमति के किसी भी प्रकार का निर्माण कार्य अब विद्यालय परिसर के अंदर न होगा। राज्य के छह जिलों के 16 वाणिज्य कर का छापा। वाणिज्य कर विभाग के द्वारा राज्य के छह जिलों के 16 व्यवसायियों के खिलाफ छापेमारी की गई, जिसमें चार वैसे आर्किटेक्ट फार्मों के खिलाफ कार्रवाई की गई है जो अपने कर दायित्व का भुगतान अनुचित या गलत आईटीसी से कर रहे थे या अपना निबंधन कैंसिल कराने के बावजूद भी व्यवसाय कर रहे थे। वहीं चार वैसे इवेंट मैनेजमेंट फर्म है जो अपना निबंधन कैंसिल कराने के बावजूद भी व्यवसाय कर रहे हैं। इसके अलावा आठ वैसे व्यवसायियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है जो विगत वर्षों से अपने कर दायित्व का शत प्रतिशत भुगतान इनपुट टैक्स क्रेडिट से करते आ रहे हैं और लेखा जोखा संदिग्ध पाया गया है। मालूम हो कि राज्य के जिन छह जिलों के सोलह व्यवसायियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है, उनमें Bihar की राजधानी पटना समेत औरंगाबाद, मुंगेर, बेगूसराय, भोजपुर, गया और किशनगंज के नाम शामिल हैं। इस दौरान वाणिज्य कर विभाग के द्वारा करोड़ों की राशि जब्त की गई है। अगले सत्र में भी जेईई मेन होगा दो चरणों में। अगले साल भी दो चरणों में आईआईटी और एनआईटी में नामांकन लेने के लिए जेईई मेन दो चरणों में आयोजित किया जाएगा। बता दें कि परीक्षा कैलेंडर को अंतिम रूप दिया जा रहा है। मालूम हो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए के द्वारा एक सप्ताह के अंदर परीक्षा का कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा। एनटीए के अधिकारियों के अनुसार जेईई मेन 2024 के पहले सत्र की परीक्षा फरवरी में आयोजित किए जाने की संभावना है। वहीं दूसरे चरण की परीक्षा मार्च के मध्य से अंतिम सप्ताह में आयोजित की जा सकती है। जेईई मेन की परीक्षा समाप्त होने के बाद मई में जेईई एडवांस की परीक्षा आयोजित की जाएगी। एनटीए अगस्त के आखिर या फिर सितंबर के पहले सप्ताह में website N T A dot A C dot in पर शेड्यूल जारी कर देगा, जिससे बाद इच्छुक और योग्य अभ्यर्थी वेबसाइट पर जाकर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
चारा घोटाला मामला पर सीबीआई की याचिका पर Lalu yadav ने एससी में दाखिल किया जवाब। चारा घोटाला मामले में सीबीआई की याचिका पर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल किया गया है, जिसमें Lalu yadav ने अपनी जमानत रद्द करने की सीबीआई द्वारा दायर याचिका का विरोध किया है और कहा है कि सीबीआई की याचिका खारिज की जाए। बता दें कि Lalu yadav की तरफ से दायर जवाब में कहा गया है कि सजा निलंबित करने के हाईकोर्ट के आदेश को केवल इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है कि सीबीआई इस फैसले से असंतुष्ट है। हाईकोर्ट के फैसले में हस्तक्षेप करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हाईकोर्ट का फैसला सामान्य सिद्धांतों और सामान्य नियमों पर आधारित है। बीजेपी नेताओं पर हुए लाठीचार्ज को लेकर पटना डीएम एसएसपी दिल्ली तलब। बीते तेरह जुलाई को बीजेपी नेताओं के द्वारा शिक्षकों की मांग और लैंड फॉर जॉब्स केस में चार्जशीटेड होने के बाद तेजस्वी के इस्तीफे की मांग को लेकर विधानसभा घेरने के दौरान उन पर पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज किया गया था, जिसमें कई बीजेपी नेता घायल भी हो गए थे। ऐसे में अब इस मामले को लेकर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के द्वारा पटना के डीएम और एसएसपी को 30 अगस्त को दिल्ली में तलब किया गया है। मालूम हो कि इसकी शिकायत लोकसभा स्पीकर से लाठीचार्ज में घायल हुए बीजेपी सांसद जनार्दन सिग्रीवाल के द्वारा की गई थी। वहीं अब डीएम और एसएसपी को दिल्ली तलब करने के बाद Bihar में सियासत तेज हो गई है। एक तरफ जहां जेडीयू प्रवक्ता अभिषेक झा के द्वारा कहा गया कि बीजेपी के लोग प्रदर्शन के नाम पर राजनीतिक नौटंकी कर रहे थे, तो वहीं दूसरी ओर भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता अरविंद कुमार सिंह के द्वारा कहा गया है कि कानून सबके लिए एक है, चाहे वह डीएम हो या एसपी हो या कोई सामान्य व्यक्ति हो। रिंकू सिंह को लेकर उनके साथी खिलाड़ी ने किया बड़ा खुलासा। बीते दिन भारत और आयरलैंड के बीच हुए दूसरे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में बाएं हाथ के बल्लेबाज रिंकू सिंह के द्वारा केवल 21 गेंदों में दो चौके और तीन छक्के की मदद से अड़तीस रन बनाकर धमाका मचा दिया। वहीं अब उनके इस खेल से प्रभावित होकर मैच के बाद ऋतुराज गायकवाड़ के द्वारा कहा गया कि रिंकू सिंह इस साल आईपीएल के बाद से सभी की पसंद बन चुके हैं। इस साल आईपीएल में खेलते हुए उन्होंने परिपक्वता दिखाई है। रिंकू की सबसे अच्छी बात यह है कि वो पहली गेंद से प्रहार नहीं करता है, वो हमेशा खुद को पहले समय देता है। जो भी स्थिति हो वो पहले परिस्थिति को समझता है और फिर आक्रमण करता है। उन्होंने कहा कि आने वाले खिलाड़ी हो या जो फिनिशर बनना चाहते हैं, वो रिंकू सिंह से बहुत कुछ सीख सकता है। यह हमेशा जरूरी है कि आप कुछ समय क्रीज पर बिताएं और फिर बाद में उसे हमेशा कवर करें। इस साल रिंकू ने यह शैली अच्छी तरह सीखी। वो जानते हैं कि कब हमला करना है, वो सही समय पर आक्रमण करते हैं। यह उनके लिए महत्वपूर्ण पारी रही क्योंकि उनका डेब्यू था। मेरा मानना है कि इस पारी से रिंकू सिंह को काफी मदद मिलेगी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद शकीर हुसैन, विनीत चौहान, कुश कुमार यादव, हलेश्वर कुमार, अनवर करीम खान, रंजीत मिश्रा, जितेंद्र ठाकुर, ब्रजेश कुमार, वेद प्रकाश सिंह, विनोद कुमार मांझी, जमशेर आलम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज सोमवारी और Nagpanchami के अवसर पर आपके क्षेत्र के मंदिरों की स्थिति कैसी रही? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देखें चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।